Hello students, welcome to MOS classes. इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास मैथ NCERT की जो नई बुक है उसके चैप्टर नंबर सिक्स की Exercise 6.2 के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में हमसे कहा गया है, in figure 6.23 if A B is parallel to C D and C D is parallel to E F and Y ratio Z is equal to three ratio seven, find X. अब हम इस फिगर की मदद से इस क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में हमसे ये कहा गया है कि जो ए बी लाइन है ये भी सी डी के पैरेलल है, यहां पर दिया गया है, और जो ई एफ लाइन है ये भी सी डी के पैरेलल है, यहां पर हमें ये दिया गया है। और वाई और जेड इन दोनों Angles की रेशो हमें कितनी दी गई है, थ्री रेशो सेवन। देखिए ये एंगल एक्स है, ये एंगल वाई है, ये एंगल जेड है। वाई और जेड इन दोनों Angles की रेशो हमें दी गई है थ्री रेशो सेवन और फिर हमसे कहा गया है फाइंड एक्स, यानी कि हमें ये एक्स एंगल पता करना है। तो सबसे पहले यहां पर आप क्या करेंगे, ये जो एंगल है यहां पर ये वाला एंगल, इसे नाम दे दीजिए एंगल वन, ठीक है। तो आइए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे angle one is equal to Y और इसका रीजन हम लिखेंगे कॉरस्पॉन्डिंग Angles. देखिए यहां पर आप देख सकते हैं एंगल वन और वाई ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग Angles है। क्यों? क्योंकि वाई भी कटने वाली लाइन के ऊपर की तरफ है और एंगल वन भी कटने वाली लाइन के ऊपर की तरफ है। वाई भी ट्रांसवर्सल के लेफ्ट में है और एंगल वन भी ट्रांसवर्सल के लेफ्ट में है, तो ये कॉरस्पॉन्डिंग Angles हैं और ये आपस में इक्वल होंगे, इसीलिए यहां पर हमने लिखा angle one is equal to Y. उसके बाद हम लिखेंगे angle one plus Z is equal to one eighty degree और इसका रीजन हम लिखेंगे लीनियर पेयर। अब देखिए एंगल वन और जेड ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर। ये दोनों इस स्ट्रेट लाइन के ऊपर बन रहे हैं, तो ये दोनों आपस में मिलकर लीनियर पेयर बना रहे हैं, तो इनका सम कितना होगा 180 डिग्री। इसीलिए यहां पर हमने लिखा angle one plus Z is equal to 180 degree. अब एंगल वन की जगह हम यहां पर वाई लिख सकते हैं क्योंकि एंगल वन और वाई आपस में इक्वल है, ये यहां पर हमने दिखाया था। तो एंगल वन की जगह हम लिख देंगे y plus z as it is is equal to 180 degree भी एज इट इज आ जाएगा। तो यहां पर हमें y और z का सम मिल गया है 180 डिग्री और हमें क्वेश्चन में y और z की रेशो कितनी दे रखी है, थ्री रेशो सेवन। तो इसको यहां पर लिखेंगे given y ratio z is equal to three ratio seven. अब हम इस रेशो का यूज करेंगे और देखिए किस तरीके से हम, हम y एंगल पता कर सकते हैं। हम यहां पर पहले y एंगल पता करेंगे और y एंगल जैसे ही हमें मिल जाएगा, y एंगल कहां पर है, ये वाला, जैसे ही हमें y एंगल मिल जाएगा उसके बाद हम बहुत इजीली x एंगल को भी फाइंड कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप इन दोनों रेशियोज का सम निकालेंगे। तो यहाँ पर आप लिखेंगे sum of the ratios is equal to three plus seven. Three और सेवन को ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा टेन। अब हम y फाइंड करते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे y is equal to, अब इस रेशो में y की रेशो का पार्ट कितना है, थ्री, तो यहाँ थ्री ऊपर लिखेंगे, अपॉन में ये जो इनका सम आया था रेशोज का टेन, ये टेन यहाँ अपॉन में लिखेंगे, इंटू यहाँ पर लगाएंगे, और ये जो सम यहाँ पर आया था y plus z is equal to one eighty degree, इसको आप यहाँ पर ऐसे मल्टीप्लाई कर देंगे। मैं रिपीट कर देता हूं, y की जो रेशो थी थ्री वो ऊपर लिखी, इन दोनों रेशो का सम जो टेन था वो नीचे लिखा, इंटू किया, और ये y और z का जो सम यहाँ पर हमें मिला था वन एटी डिग्री उसको यहाँ पर लिखा। अब देखिए इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर नीचे तो वन बचा, उसका तो कोई मतलब ही नहीं है। अब ऊपर क्या बचा, थ्री इंटू एटीन, एटीन को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ तो आपको मिलेगा फिफ्टी फोर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे y is equal to fifty four degree. अब y की वैल्यू हमें मिल गई है, अब हम बड़ी आसानी से x को भी पता कर सकते हैं। अब यहां पर देखिए ये दो पैरेलल लाइंस है और ये ट्रांसवर्सल है, तो x और y क्या होंगे, ये को इंटीरियर Angles होंगे। और इस चैप्टर की बेसिक वीडियो में हमने आपको बताया था कि को इंटीरियर Angles का सम 180 डिग्री होता है। तो यहां पर x और y का सम 180 डिग्री होगा, तो यहां पर हम लिखेंगे x plus y is equal to 180 degree, और इसका रीजन हम लिखेंगे sum of co interior angles is 180 degree. अब x को यहाँ एज इट इज लिखेंगे, प्लस का साइन आएगा, y की जगह y की वैल्यू 54 डिग्री यहाँ पर लिखेंगे, इज इक्वल टू 180 डिग्री यहाँ पर लिखेंगे। अब हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, x को यहीं पे रखेंगे, इज इक्वल टू का साइन 180 डिग्री, ये पॉजिटिव 54 डिग्री इस साइड आएगा, तो यहाँ पर आकर ये माइनस 54 डिग्री हो जाएगा। अब 180 डिग्री में से माइनस करेंगे 54 डिग्री तो आपको मिलेगा 126 डिग्री। तो x की वैल्यू हमें क्या मिल गई है, 126 डिग्री। तो ये जो x हमें पता करना था ये हमने पता कर लिया है, ये है 126 डिग्री। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कहा गया है in figure 6.24 if A B is parallel to C D, E F is perpendicular to C D and angle GED is equal to 126 degree, find angle AGE, angle GEF and angle FGE. अब हम इस क्वेश्चन को फिगर की मदद से समझेंगे। देखिए क्वेश्चन में हमसे ये कहा गया है कि जो लाइन ए बी है ये पैरेलल है लाइन सी डी के, ठीक है, और उसके बाद हमें दिया गया है ई एफ परपेंडिकुलर है सी डी के साथ। तो देखिए ये जो ई एफ है ये परपेंडिकुलर है सी डी के ऊपर या सी डी के साथ, तो यहां पर ये 90 डिग्री का एंगल बनेगा क्योंकि जो परपेंडिकुलर होता है वो 90 डिग्री का एंगल बनाता है। उसके बाद एंगल जी ई डी कितना दिया गया है, 126 डिग्री। देखिए जी ई डी, यानी कि यहाँ से यहाँ तक ये पूरा एंगल, ये यहाँ से यहाँ तक ये कंप्लीट जो एंगल है ये, ये है 126 डिग्री, ठीक है। अब उसके बाद हमें तीन Angles पता करने के लिए कहा गया है। पहला एंगल ए जी ई, देखिए ए जी ई यानी कि एक तो हमें ये, ये वाला एंगल फाइंड करना है, एक तो ये हो गया। उसके बाद angle G E F, G E F कहाँ है, जी ई एफ यानी कि ये इतना हिस्सा, ये जी ई एफ यानी एक हमें ये वाला एंगल पता करना है, इतना पार्ट। और उसके बाद angle F G E, F G E, F G E angle यहां पर बनेगा, यानी कि ये एंगल। तो देखिए एक तो ये वाला एंगल पता करना है, एक ये इतना एंगल पता करना है और एक ये वाला एंगल पता करना है। तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, तो इसको अब हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें angle A G E find करना है, जो कि बहुत इजीली हमें मिल जाएगा। देखिए ए बी और सी डी पैरेलल लाइंस है और ये देखिए जी ई ये एक ट्रांसवर्सल है, ठीक है। अगर ये दो पैरेलल लाइंस है और ये ट्रांसवर्सल है तो ये वाला एंगल यानी कि एंगल ए जी ई, ये एंगल और ये वाला एंगल यानी कि एंगल जी ई डी, ये दोनों Angles आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles है। मैं रिपीट कर देता हूं, ये दोनों पैरेलल लाइंस है, ये ट्रांसवर्सल है, तो ये वाला एंगल, एंगल ए जी ई और ये वाला एंगल, एंगल जी ई डी, ये दोनों Angles आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles है। तो अगर ये 126 डिग्री है तो एंगल ए जी ई भी 126 डिग्री होगा। तो एक आंसर तो हमें मिल भी गया है। तो यहां पर हम लिखेंगे angle A G E is equal to angle G E D और इसका रीजन हम लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर Angles, और एंगल जी ई डी क्वेश्चन में हमें दिया गया 126 डिग्री, तो इसकी जगह हम लिखेंगे 126 डिग्री। तो एंगल ए जी ई जो कि हमें ये फाइंड करना था, ये हमें मिल गया है 126 डिग्री। एक आंसर हमारा पूरा हो गया है। अब हम फाइंड करेंगे एंगल जी ई एफ। देखिए एंगल जी ई एफ यानी कि ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है। तो जरा ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स, ये जो पूरा एंगल है जी ई डी, ये पूरा एंगल ये दो पार्ट्स में बटा हुआ है। एक तो इतना पार्ट यानी कि एंगल जी ई एफ इतना पार्ट, और एक ये वाला पार्ट यानी कि एफ ई डी। तो अगर हम इस एंगल को और इस एंगल को ऐड कर दे, इन दोनों Angles को ऐड कर दे, तो ये पूरा एंगल बन जाता है। तो एंगल जी ई डी दो पार्ट्स में बटा हुआ है, एंगल जी ई एफ और एंगल एफ ई डी। तो यहां पर हम लिखेंगे angle G E F plus angle F E D is equal to angle G E D. अगर आप इन दोनों Angles को ऐड करें तो इनको ऐड करके यही एंगल बनता है एंगल जी ई डी। अब देखिए एंगल जी ई एफ ये तो हमें फाइंड करना है, इसको हम यहीं पर लिखेंगे प्लस का साइन। एंगल एफ ई डी की जगह हम लिखेंगे 90 डिग्री। क्यों? देखिए एफ ई डी ये 90 डिग्री है क्योंकि ये परपेंडिकुलर था यहाँ पर, तो ये 90 डिग्री बन रहा है। तो एफ ई डी की जगह यहाँ पर हमने लिखा 90 डिग्री इज इक्वल टू का साइन। एंगल जी ई डी हमें दिया गया है 126 डिग्री, तो इसकी जगह हम लिखेंगे 126 डिग्री। अब अगर आप 126 डिग्री में से माइनस करेंगे 90 डिग्री तो आपको मिलेगा 36 डिग्री, यानी कि एंगल जी ई एफ हमें कितना मिल गया 36 डिग्री। तो ये दूसरा पार्ट भी हमने सॉल्व कर लिया है। जी ई एफ ये वाला एंगल हमें 36 डिग्री मिल गया है। अब हमें क्या फाइंड करना है, एंगल एफ जी ई। अब जरा देखिए एंगल एफ जी ई, यहां पर देखिए ये एंगल हमें फाइंड करना है। अब ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, ये दोनों एंगल्स मिलकर ऐसे लीनियर पेयर बना रहे हैं। ये एक स्ट्रेट लाइन है और उसके ऊपर ये दोनों एंगल्स मिलकर लीनियर पेयर बना रहे हैं, यानी इनका सम 180 डिग्री के इक्वल होगा। अब इसी को यूज करके हम एंगल एफ जी ई यानी कि ये वाला एंगल फाइंड कर लेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे angle A G E plus angle F G E is equal to 180 degree और इसका रीजन हम लिखेंगे लीनियर पेयर। देखिए ए जी ई ये वाला एंगल और एफ जी ई ये वाला एंगल, इन दोनों का सम कितना हुआ 180 डिग्री हुआ, क्योंकि ये लीनियर पेयर बना रहे हैं। अब एंगल ए जी ई की जगह हम लिखेंगे 126 डिग्री, क्योंकि एंगल ए जी ई यहां पर हमें मिला था 126 डिग्री, तो इसकी जगह लिखा 126 डिग्री प्लस का साइन एंगल एफ जी ई हमें फाइंड करना है इज इक्वल टू का साइन 180 डिग्री, एंगल एफ जी ई को यहीं पे रखिए इज इक्वल टू का साइन 180 डिग्री यहाँ पर 126 डिग्री इस साइड में आएगा, तो यहाँ पर आकर ये माइनस 126 डिग्री हो जाएगा। अब 180 डिग्री में से माइनस कीजिए 126 डिग्री तो आपको मिलेगा 54 डिग्री। तो एंगल एफ जी ई हमें कितना मिल गया है 54 डिग्री। तो ये वाला एंगल, एंगल एफ जी ई भी हमने फाइंड कर लिया है, ये हमें मिला है 54 डिग्री। तो टोटल तीन सॉल्यूशन यहां पर हुए। सबसे पहले एंगल ए जी ई 126 डिग्री आया, फिर एंगल जी ई एफ ये हमें 36 डिग्री मिला, उसके बाद लास्ट में एंगल एफ जी ई हमने फाइंड किया 54 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 3 में हमसे कहा गया है in figure 6.25 if P Q is parallel to S T, angle P Q R is equal to 110 degree and angle R S T is equal to 130 degree, find angle Q R S. अब जरा इस फिगर को ध्यान से देखिए। क्वेश्चन में हमें कहा गया है पी क्यू पैरेलल है एस टी के, तो ये जो पी क्यू है ये पैरेलल है इस एस टी के, एक तो हमें ये दिया गया है। उसके बाद एंगल पी क्यू आर इक्वल है 110 डिग्री, पी क्यू आर ये एंगल है 110 degree and angle R S T कितना है 130 डिग्री। देखिए आर एस टी ये एंगल कितना है 130 डिग्री। हमें फाइंड क्या करना है angle Q R S, Q R S यानी कि हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है।
अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। आप इस पी क्यू लाइन को प्रोड्यूस करेंगे यहाँ तक। देखिए आप इस पी क्यू लाइन को इस तरीके से आगे प्रोड्यूस करेंगे और जब इस लाइन को आप प्रोड्यूस करेंगे तो ये इस एस आर लाइन को इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी, काटेगी। इसको हम नाम दे देते हैं पॉइंट एम। इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया पॉइंट एम। अब देखिए यहाँ पर हमने यही लिखा है, produce P Q to intersect S R in a point M, यानी कि हमने पी क्यू को आगे बढ़ाया और इत-, यहाँ तक बढ़ाया और इस, इस लाइन ने फिर क्या किया, जब आगे बढ़ाया इसको एस आर को इंटरसेक्ट किया एम पॉइंट के ऊपर। यही बात यहाँ पर हमने लिखी है। अब जरा ध्यान से देखिए, अगर पी क्यू एस टी के पैरेलल है, जैसा कि क्वेश्चन में हमें दिया गया है पी क्यू एस टी के पैरेलल है, तो पी एम भी एस टी के पैरेलल होगी, क्योंकि हमने पी क्यू को ही तो आगे बढ़ाया है। तो पी क्यू एस टी के पैरेलल है तो पी एम भी एस टी के पैरेलल होगी। और इस केस में ट्रांसवर्सल क्या होगा, ये एस एम। देखिए ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे now P M is parallel to S T, यानी कि ये पी एम पैरेलल होगी एस टी के एंड ट्रांसवर्सल एस एम, और ये ट्रांसवर्सल एस एम है इंटरसेक्ट देम, जो इन दोनों लाइंस को इंटरसेक्ट करती है, काटती है, कहां पर, एम पर और आर पर। देखिए ये ट्रांसवर्सल इस लाइन को तो एम पॉइंट पे काट रही है और इस लाइन को एस पॉइंट पे, तो ये दो पैरेलल लाइंस और ये ट्रांसवर्सल है। अब हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है, एंगल क्यू आर एस। अब देखिए ये ट्रायंगल आपको नजर आ रहा होगा, ट्रायंगल क्यू एम आर। अब इसमें मुझे ये वाला एंगल फाइंड करना है। अब इसके लिए एक तो मुझे ये वाला एंगल फाइंड करना पड़ेगा और एक ये वाला एंगल। अगर हम ये दो Angles फाइंड कर लेते हैं तो ये तीसरा जो एंगल है इस ट्रायंगल के अंदर, ये तीसरा एंगल हम बड़ी आसानी से निकाल पाएंगे एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज करके। तो पहले हम ये वाला एंगल फाइंड करेंगे, फिर ये वाला एंगल फाइंड करेंगे और फिर हमें ये वाला एंगल भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिखेंगे angle P Q R plus angle M Q R is equal to 180 degree, और इसका रीजन हम लिखेंगे लीनियर पेयर। देखिए पी क्यू आर ये वाला एंगल और उसके बाद एम क्यू आर ये वाला एंगल, ये एक लाइन है और ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर। तो इन दोनों का सम कितना होगा, 180 degree. Angle P Q R ये वाला angle, angle M Q R ये वाला एंगल, इन दोनों का सम 180 डिग्री क्योंकि ये लीनियर पेयर बना रहे हैं। अब पी क्यू आर 110 डिग्री दिया गया है तो पी क्यू आर की जगह हम लिखेंगे 110 degree plus angle M Q R is equal to 180 degree. Angle M Q R हमें अभी फाइंड करना है तो यहाँ पर लिखेंगे is equal to 180 degree. Positive 110 degree को इस साइड में लेकर आएंगे तो यहाँ पर आकर ये माइनस 110 डिग्री हो जाएगा और 180 में से माइनस कीजिए 110 को तो आपको मिलेगा 70 डिग्री। तो यहाँ पर एंगल एम क्यू आर हमें कितना मिल गया, 70 डिग्री। तो इस ट्रायंगल में ये वाला एंगल हमें 70 डिग्री मिल गया है, ये 70 डिग्री है। अब इसके बाद हम ये वाला एंगल फाइंड करेंगे क्यू एम आर, यानी कि ये एंगल अब हमें फाइंड करना है। अब ध्यान से देखिएगा, angle Q M S is equal to angle T S M और इसका रीजन हम लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर Angles. अब क्यू एम एस कौन सा एंगल है? क्यू एम एस यानी कि ये, ये वाला एंगल। अब आप कहेंगे कि सर आप क्यू एम एस क्यों फाइंड कर रहे हैं? देखिए ये वाला एंगल क्यू एम एस और ये वाला एंगल क्यू एम आर, ये दोनों मिलकर लीनियर पेयर बना रहे हैं। तो अगर हमें ये क्यू एम एस मिल गया तो लीनियर पेयर का यूज करके हम ये क्यू एम आर भी फाइंड कर लेंगे। इसीलिए पहले हमें Q M S, Q M S ये एंगल पहले फाइंड करना पड़ेगा। अब देखिए जैसा कि यहाँ पर हमने लिखा है angle Q M S equal है एंगल टी एस एम के, क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles है। देखिए ये एस टी पैरेलल है इस पी एम के, ये दो पैरेलल लाइंस है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये दोनों Angles कौन से एंगल हुए? अल्टरनेट इंटीरियर Angles, और अल्टरनेट इंटीरियर Angles आपस में इक्वल होते हैं, इसलिए दोनों Angles आपस में इक्वल हैं। अब एंगल टी एस एम, ये एंगल कितना है? 130 डिग्री, तो इसकी जगह यहां पर हम क्या लिखेंगे? 130 डिग्री। तो एंगल क्यू एम एस हमें कितना मिल गया? 130 डिग्री, यानी कि ये एंगल हमें 130 डिग्री मिल गया है। अब ये दोनों Angles मिलकर क्या बना रहे हैं? लीनियर पेयर। तो यहां पर हम लिखेंगे angle Q M S plus angle Q M R is equal to 180 degree, और इसका रीजन हम लिखेंगे लीनियर पेयर। देखिए क्यू एम एस ये वाला एंगल और क्यू एम आर ये वाला एंगल, ये दोनों मिलकर लीनियर पेयर बना रहे हैं, इसलिए इनका सम 180 डिग्री है। अब क्यू एम एस अभी अभी हमने यहां पर फाइंड किया था 130 डिग्री है, तो क्यू एम एस की जगह हम लिखेंगे 130 डिग्री प्लस ये angle Q M R is equal to ये 180 डिग्री। एंगल क्यू एम आर को यहीं पर रखिए, इज इक्वल टू का साइन 180 डिग्री, 130 डिग्री इस साइड आएगा तो यहां आकर ये माइनस वन थर्टी डिग्री हो जाएगा। 180 डिग्री में से माइनस करेंगे 130 डिग्री तो आपको मिलेगा 50 डिग्री। तो एंगल क्यू एम आर हमें मिल गया 50 डिग्री। अब इस ट्रायंगल में ये एंगल हमें 70 मिला था, ये एंगल हमें कितना मिल गया क्यू एम आर, ये वाला क्यू एम आर, ये एंगल मिल गया 50 डिग्री। अब ये दो Angles हमें मिल गए हैं। अब एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज करके ये तीसरा एंगल हम फाइंड कर लेंगे जो हमारा फाइनल आंसर होगा। अब हम इस ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, तो यहां पर हम लिखेंगे इन ट्रायंगल क्यू एम आर। अब यहां पर मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लिखवा रहा हूं, इसको ध्यान से देखिएगा। Angle Q R M is equal to angle Q R S.
अब इसका क्या मतलब हुआ? देखिए एंगल क्यू आर एम ये वाला एंगल, इसको हमने इक्वल लिखा एंगल क्यू आर एस के। देखिए एंगल तो यही है, क्यू आर एम कहिए तब भी यही एंगल बन रहा है, और क्यू आर एस कहिए तब भी यही एंगल बन रहा है। सिर्फ ये जो लाइन है इसी को तो आगे बढ़ाया हुआ है। तो इसका मतलब आप एंगल क्यू आर एम भी कह सकते हैं और एंगल क्यू आर एस भी कह सकते हैं, दोनों केसेस में एंगल यही वाला है। अब आप कहेंगे कि यहाँ पर इसको बताने की या समझाने की क्या ज़रूरत है, तो इसको समझाने की ज़रूरत इसलिए है स्टूडेंट्स कि जब हम इस ट्रायंगल का यूज़ कर रहे हैं क्यू आर एम का, तो इसमें हमें क्यू आर एम ये एंगल का नाम लिखना पड़ेगा क्यू आर एम, लेकिन हमें फाइंड क्या करना है, हमें तो क्यू आर एस फाइंड करना है, ठीक है। तो सिर्फ ये नाम की वजह से हमें ये दिखाना पड़ रहा है कि आप क्यू आर एम कहिए यहां से यहां तक या क्यू आर एस कहिए पूरा, दोनों का मतलब एक ही है। तो क्यू आर एम की जगह हम क्यू आर एस लिख रहे हैं क्योंकि इन दोनों का एक ही मतलब है। तो इस ट्रायंगल में इन तीनों Angles का सम 180 डिग्री के इक्वल होगा। तो यहां पर हम लिखेंगे एंगल क्यू आर एस ये वाला angle plus angle M Q R, M Q R ये वाला angle plus angle Q M R, Q M R ये वाला एंगल, यानी कि ये जो है पहला ये एंगल है, दूसरे नंबर पे ये वाला एंगल है, तीसरे नंबर पे ये वाला एंगल है। तीनों का सम कितना हुआ 180 डिग्री। रीजन लिखेंगे एंगल सम प्रॉपर्टी, यानी कि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री के इक्वल होता है। एंगल क्यू आर एस हमें फाइंड करना है, प्लस एम क्यू आर हमें कितना मिला था यहाँ पर, देखिए एम क्यू आर एंगल मिला था 70 डिग्री, तो यहाँ पर एम क्यू आर की जगह आ गया 70 degree, plus Q M R हमें कितना मिला था 50 डिग्री, तो इसकी जगह 50 degree is equal to 180 degree यहाँ पर as it is. Angle Q R S लिखेंगे, प्लस का साइन, 70 और 50 ऐड किया 120 डिग्री आया, is equal to 180 degree. Q R S को इधर रखिए, is equal to 180 degree, 120 degree इस साइड आएगा तो ये माइनस का 120 डिग्री हो जाएगा। 180 में से माइनस करेंगे 120 तो आपको मिलेगा 60। तो एंगल क्यू आर एस हमें कितना मिल गया है 60 डिग्री। तो यही एंगल क्यू आर एस यानी कि ये एंगल जो हमें फाइंड करना था ये हमने फाइंड कर लिया है और ये हमें मिल गया है 60 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 4 में हमसे कहा गया है in figure 6.26 if A B is parallel to C D, यानी कि ए बी पैरेलल है सी डी के, angle A P Q is equal to 50 degree, angle A P Q ये एंगल कितना है 50 degree, and angle P R D is equal to 127 degree, angle P R D ये एंगल कितना 127 degree. Find X and Y, हमें एक तो एंगल एक्स फाइंड करना है और एक एंगल वाई फाइंड करना है।
तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे angle A P Q is equal to angle P Q R और इसका रीजन हम लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर Angles. देखिए ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं और ये देखिए पी क्यू ट्रांसवर्सल है। अगर ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं और ये ट्रांसवर्सल है तो ये दोनों Angles अल्टरनेट इंटीरियर Angles होंगे और आपस में इक्वल होंगे। ये एंगल कौन सा हुआ? एंगल ए पी क्यू, ये एंगल, और ये एंगल कौन सा हुआ? एंगल पी क्यू आर। तो ये दोनों Angles इक्वल है क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर Angles है। वही यहाँ पर हमने लिखा एंगल ए पी क्यू, ये वाला एंगल इक्वल है एंगल पी क्यू आर, ये वाला एंगल, ठीक है। अब ए पी क्यू हमें कितना दिया गया है? 50 डिग्री, तो इसकी जगह यहाँ पर हम लिखेंगे 50 डिग्री इज इक्वल टू का साइन, ये एंगल पी क्यू आर है और एंगल पी क्यू आर और कुछ नहीं बल्कि एक्स ही है। देखिए पी क्यू आर ये और कुछ नहीं बल्कि एक्स ही है, तो इसकी जगह यहाँ पर आप क्या लिखेंगे? एक्स। तो एक्स की वैल्यू हमें कितनी मिल गई? 50। तो आप इजीली याद रख सकते हैं कि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles है तो आपस में इक्वल होंगे, ये एक्स है और ये 50 डिग्री है, तो एक्स किसके इक्वल आ गया? 50 डिग्री के इक्वल। तो एक्स तो हमने फाइंड कर लिया, अब हमें वाई फाइंड करना है। अब फिर से देखिए स्टूडेंट्स, ये दो पैरेलल लाइंस है ए बी और सी डी, और इस बार ये देखिए पी आर एक ट्रांसवर्सल है। अब अगर ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं और पी आर ट्रांसवर्सल है तो ये पूरा एंगल यानी कि ए पी आर, ये पूरा एंगल इक्वल होगा इस एंगल पी आर डी के। क्यों? क्योंकि ये दोनों अल्टरनेट इंटीरियर Angles है, इसलिए आपस में इक्वल होंगे। एंगल ए पी आर ये पूरा और एंगल पी आर डी ये। और ये भी याद रखिएगा कि ए पी आर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसको बाद में हम यूज भी करेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे angle A P R is equal to angle P R D और इसका रीजन हम लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर Angles. अब एंगल ए पी आर दो पार्ट्स में डिवाइड है, 50 डिग्री और वाई, यानी इन दोनों को ऐड कर दिया जाए तो पूरा एंगल ए पी आर बन जाता है। तो ए पी आर की जगह यहां पर हम लिखेंगे 50 डिग्री प्लस वाई, यानी इन दोनों को ऐड करके एंगल ए पी आर ही आता है, is equal to angle P R D हमें कितना दिया गया है? 127 डिग्री। तो एंगल पी आर डी की जगह यहां पर हम लिखेंगे 127 डिग्री। अब वाई को यहां पे रखिए, इज इक्वल टू का साइन 127 डिग्री, 50 डिग्री को इस साइड लेकर आइए, यहां करिए माइनस फिफ्टी डिग्री हो जाएगा। 127 डिग्री में से माइनस करेंगे 50 डिग्री तो आपको मिलेगा 77 डिग्री। तो y की वैल्यू हमें मिल गई है 77 डिग्री, यानी ये जो y हमें चाहिए था ये 77 डिग्री हमें मिल गया है। तो यहां पर हमें दो चीजें निकालनी थी, x की वैल्यू वो हमने निकाल ली 50 डिग्री और y की वैल्यू वो हमने निकाल ली 77 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 5 में हमसे कहा गया है in figure 6.27 P Q and R S are two mirrors placed parallel to each other. अब यहां पर देखिए दो मिरर्स हैं पी क्यू और आर एस, और ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं।
उसके बाद हमसे कहा गया है an incident ray A B strikes the mirror P Q at B, the refracted ray moves along the path B C and strikes the mirror R S at C and again reflects back along C D. Prove that A B is parallel to C D. अब हम इस क्वेश्चन को इस फिगर की मदद से समझते हैं। देखिए पी क्यू पैरेलल है आर एस के, ये भी एक मिरर है, ये भी एक मिरर है, ये दोनों आपस में पैरेलल है। अब वो ये कह रहे हैं कि एक लाइट रे आई, जैसे कि रोशनी होती है लाइट रे, वो आई इस तरीके से और वो ए बी ऐसे जा रही है। देखिए एरो से पता चल रहा है इसका रास्ता क्या है। ए बी एस इस पाथ से होती हुई लाइट रे आई और यहाँ पर मिरर से टकराई, टकरा के रिफ्लेक्ट बैक हुई, वापस आई। अब इसका रास्ता ये हो गया, एरो से पता चल रहा है। फिर ये आकर इस वाले मिरर आर एस से टकराई और यहां से टकरा के फिर से रिफ्लेक्ट बैक हुई और वापस गई। देखिए पहले रास्ता ये था, फिर रास्ता ये हो गया, फिर रास्ता ये हो गया। और हमें प्रूव करना है कि जो ए बी है ये पैरेलल है सी डी के। देखिए हमें प्रूव करना है ए बी पैरेलल है सी डी के, यानी कि ये ए बी और ये सी डी, इसे हमें पैरेलल प्रूव करना है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम कुछ काम यहाँ पे करेंगे, कुछ चीजों को समझेंगे। एक तो यहाँ पर हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, ये पी क्यू लाइन के ऊपर यहाँ पर हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। परपेंडिकुलर यानी जो यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है, इसको हम नाम दे देते हैं बी एम। और एक परपेंडिकुलर यहाँ इस आर एस के ऊपर एक परपेंडिकुलर यहाँ ड्रॉ करेंगे सी पॉइंट पे। ये परपेंडिकुलर बी पॉइंट से आया था, ये परपेंडिकुलर यहाँ सी पॉइंट से जाएगा इस तरीके से। ये परपेंडिकुलर यहां से ड्रॉ किया, इसे नाम दे देते हैं सी एन। तो एक काम तो आपने यहां पर यह किया कि एक परपेंडिकुलर इधर ड्रॉ किया और एक परपेंडिकुलर इधर ड्रॉ किया। हमें ए बी को पैरेलल प्रूव करना है सी डी के, तो इसके लिए कंसेप्ट को समझना जरूरी है जो अब हम आपको समझाएंगे। तो यहां पर एक चीज तो आपको ये याद रखनी है कि अगर दो पैरेलल लाइंस होती हैं और आप उनके बीच में परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो ये परपेंडिकुलर्स भी आपस में पैरेलल होते हैं। तो यहां पर पी क्यू पैरेलल है आर एस के और इनके बीच में एक परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया बी एम और दूसरा परपेंडिकुलर ड्रॉ किया सी एन। तो ये दोनों परपेंडिकुलर्स यानी कि बी एम और सी एन ये भी आपस में पैरेलल होंगे और इसको हम बाद में यूज करेंगे। और हमें प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव करना है कि ए बी पैरेलल है सी डी के। तो देखिए ए बी और सी डी कटने वाली लाइंस हैं और इनको काट कौन रहा है, ट्रांसवर्सल बी सी। देखिए ये जो बी सी है, ये बी सी इन दो लाइंस को काट रही है। तो यहाँ पर ये ट्रांसवर्सल है और सी डी और ए बी कटने वाली लाइंस है और हमें ए बी और सी डी को पैरेलल प्रूव करना है। तो इसको प्रूव करने के लिए आप ये वाली फिगर देखिए, इससे आपके लिए इजी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कटने वाली लाइंस क्या है, ए बी और सी डी। ट्रांसवर्सल क्या है, बी सी। हम जानते हैं स्टूडेंट्स कि अगर ये दोनों पैरेलल लाइंस है और ये ट्रांसवर्सल है तो ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles आपस में इक्वल होते हैं, यानी कि एंगल ए बी सी और एंगल बी सी डी ये आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं। अब जरा इसका उल्टा बोलकर देखते हैं, इसको दूसरे तरीके से बोलकर देखते हैं। अगर अल्टरनेट इंटीरियर Angles इक्वल होते हैं तो कटने वाली लाइंस पैरेलल होती हैं। तो अगर हम ये प्रूव कर दें कि angle A B C equal है एंगल बी सी डी के, यानी कि अगर ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles इक्वल आ जाएँ तो ये प्रूव हो जाएगा कि ये कटने वाली लाइंस ए बी और सी डी आपस में पैरेलल हैं। तो यहाँ पर भी हम यही करेंगे, एंगल ए बी सी ये पूरा एंगल अगर हम इक्वल दिखा दें एंगल बी सी डी इसके, अगर ये पूरा एंगल और ये पूरा एंगल अगर इक्वल आ जाए और ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles अगर इक्वल प्रूव हो जाते हैं तो ये कटने वाली लाइंस यानी ए बी और सी डी पैरेलल प्रूव हो जाएँगी। तो हमारा मेन काम अब क्या है, मेन काम है एंगल ए बी सी को इक्वल दिखाना है एंगल बी सी डी के, उससे हमारा ये फाइनल आंसर आ जाएगा कि ए बी और सी डी पैरेलल हैं। अब यहाँ पर आप एक काम और करेंगे, इस इतने एंगल को आप एंगल वन का नाम दे दीजिए, इस एंगल को एंगल टू, यहाँ पर एंगल थ्री और इस एंगल को एंगल फोर। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे construction, draw B M perpendicular P Q and C N perpendicular R S. तो ये तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। बी एम हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया पी क्यू के ऊपर और सी एन हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया आर एस के ऊपर, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हम ऑलरेडी कर चुके हैं। उसके बाद एंगल वन इक्वल होगा एंगल टू के और एंगल थ्री इक्वल होगा एंगल फोर के। इसका रीजन हम लिखे, हमने लिखा है angle I is equal to angle R. ये एंगल आई होता है एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल आर होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पर ये दो मिरर्स हैं, ठीक है। ये वाली जो रे है वो ऐसे आई और यहाँ पर ये टकराई और ऐसे ये वापस चली गई और ये बीच में ये परपेंडिकुलर बना हुआ है। तो ये जो एंगल है ये किसने बनाया, इस वाली रे ने। ये जो पहली रे आती है ना, इसको इंसिडेंट रे कहते हैं। ये साइंस में फिजिक्स का कंसेप्ट होता है जो मैं आपको समझा रहा हूं। ये लाइन ऑफ इंसिडेंस होती है और इससे जो एंगल यहाँ बनता है इसको एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। और ये होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, यानी कि लाइट जो टकरा के वापस आई ये कौन सा एंगल बना रही है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो ये दोनों Angles आपस में इक्वल होते हैं। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि लाइट रे जब आकर किसी सरफेस से टकराती है तो जिस एंगल पर वो टकराती है उसी एंगल पे वो वापस रिफ्लेक्ट करती है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के, इसीलिए यहाँ पर हमने लिखा angle of incidence is equal to angle of reflection. फिर यही लिखा angle of incidence is equal to angle of reflection. इसी वजह से एंगल 1 एंगल 2 के इक्वल है और एंगल 3 एंगल 4 के इक्वल है, यानी जिस एंगल पे ये रे यहाँ पे टकरा रही है उसी एंगल पे ये वापस जा रही है, इसीलिए angle 1 is equal to angle 2 और angle 3 is equal to angle 4। अब ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन होगी, angle 1 is equal to angle 2 first equation, angle 3 is equal to angle 4 second equation. इसके बाद देखिए हम लिखेंगे B M is parallel to C N. ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि अगर दो पैरेलल लाइंस होती है तो उनके बीच में अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो ये परपेंडिकुलर भी आपस में पैरेलल होते हैं, इसलिए ये परपेंडिकुलर बी एम और ये परपेंडिकुलर सी एन ये आपस में पैरेलल होंगे, वही यहां पर हमने लिखा है। Therefore angle 2 is equal to angle 3, ये थर्ड इक्वेशन होगी और इसका रीजन हम लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर Angles. अब बड़े ध्यान से समझिए, अब इस बार आपको कहां नजर रखनी है ये देखिए, ये और ये सी एन और बी एम ये दोनों पैरेलल लाइंस है और ये देखिए ट्रांसवर्सल है, ये दोनों पैरेलल लाइंस, ये ट्रांसवर्सल, तो एंगल 2 और एंगल 3 ये आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं। इसीलिए यहां पर हमने ये लिखा है कि बी एम पैरेलल है सी एन के, तो एंगल 2 और एंगल 3 इक्वल होंगे क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं, और ये हमारी थर्ड इक्वेशन होगी। अब देखिए first equation, second equation, third equation, इन तीनों इक्वेशन से हमें क्या मिलता है वो देखते हैं। From equation 1, 2 and 3, angle 1 angle 2 के इक्वल है, एंगल 2 एंगल 3 के इक्वल है और एंगल 3 एंगल 4 के इक्वल है। तो अल्टीमेटली हमें यह भी मिल गया कि एंगल 1 और एंगल 4 भी आपस में इक्वल है। फिर से समझते हैं, एंगल 1 तो एंगल 2 के इक्वल है ही, एंगल 3 एंगल 4 के इक्वल है। यहां से पता चला कि एंगल 2 और एंगल 3 आपस में इक्वल हैं, तो एंगल 1 एंगल 2 के इक्वल, एंगल 2 एंगल 3 के इक्वल और एंगल 3 एंगल 4 के इक्वल। तो इससे पता चला कि एंगल 1 और एंगल 4 ये दोनों भी आपस में इक्वल होंगे। तो यहां से हमें जो पता चला वो यहां पर लिख लेते हैं कि एंगल 1 is equal to angle 4। अब हम कह सकते हैं कि चारों Angles आपस में इक्वल है। So angle 1 is equal to angle 2 is equal to angle 3 is equal to angle 4। अब जैसा अभी आपको मैंने बताया था कि अगर आपको ए बी लाइन को पैरेलल प्रूव करना है सी डी के, तो आपको ये पूरा एंगल यानी एंगल ए बी सी इक्वल दिखाना होगा इस पूरे एंगल के एंगल बी सी डी के। तो वो आप कैसे दिखाएंगे, एंगल 1 और एंगल 2 को आप ऐड करेंगे तो ये पूरा एंगल ए बी सी बनेगा, और एंगल 3 और एंगल 4 को ऐड करेंगे तो ये पूरा एंगल बी सी डी बनेगा। तो वही यहां पर हम करेंगे, Angle one plus angle two is equal to angle three plus angle four. अब आप कहेंगे कि इन दोनों का सम इक्वल कैसे आ गया? देखिए angle one, angle two, angle three, angle four, चारों Angles आपस में इक्वल हैं। तो अगर ये चारों Angles आपस में इक्वल हैं और आप एंगल वन और एंगल टू को ऐड करते हैं तो ये इक्वल आएगा एंगल थ्री प्लस एंगल फोर के। कैसे? मान लीजिए कि चारों Angles इक्वल हैं और ये चारों Angles फिफ्टी फिफ्टी डिग्री के हैं, फिफ्टी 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 फिफ्टी। तो आप 50 प्लस फिफ्टी कीजिए तब यहाँ पर 100 आता है, इधर भी 50 प्लस 50 कीजिए तो 100 आता है, तभी तो ये दोनों इक्वल आ रहे हैं। तो ये चारों Angles इक्वल हैं, तो angle one plus angle two equal होगा एंगल थ्री प्लस एंगल फोर के। अब जैसा अभी हमने आपको बताया कि एंगल वन प्लस एंगल टू अगर आप ऐड करते हैं तो एंगल एबीसी आता है। देखिए एंगल वन और एंगल टू को ऐड कर दीजिए तो ये पूरा एंगल ए बी सी यहां बन जाएगा। तो इन दोनों को ऐड करके क्या मिला, angle A B C is equal to का साइन। एंगल थ्री और एंगल फोर को ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा एंगल बी सी डी। देखिए एंगल थ्री और एंगल फोर को ऐड किया तो ये पूरा एंगल मिल गया एंगल बी सी डी, ये पूरा एंगल। तो angle A B C equal आ गया एंगल बी सी डी के। अब देखिए स्टूडेंट्स, अगर ये पूरा एंगल इस पूरे एंगल के इक्वल है, देखिए ये दो लाइंस कट रही हैं, ए बी और सी डी कटने वाली लाइंस है और बी सी ट्रांसवर्सल है जो इनको काट रही है। तो अगर ये अल्टरनेट इंटीरियर Angles इक्वल हैं तो कटने वाली लाइंस पैरेलल होंगी। तो ये तो हम शो कर ही चुके हैं कि एंगल ए बी सी और एंगल बी सी डी आपस में इक्वल है, तो कटने वाली लाइंस ए बी और सी डी आपस में पैरेलल होंगे, जो हमें प्रूव करना था। तो यहां पर यही हम लिखेंगे, thus lines A B and C D are intersected by transversal B C such that angle A B C is equal to angle B C D. That is, alternate interior angles are equal, therefore A B is parallel to C D. तो इस पूरी लाइन का, इस पूरी स्टेटमेंट का मतलब क्या हुआ कि लाइन ए बी और लाइन सी डी काटी गई है बी सी के द्वारा और ये वाला एंगल ए बी सी और ये एंगल बी सी डी आपस में इक्वल आ गए हैं, यानी कि अल्टरनेट इंटीरियर Angles इक्वल हैं, इसलिए ए बी और सी डी यानी कि कटने वाली लाइंस पैरेलल होंगी और यही हमें प्रूव करना था, A B is parallel to C D. याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बस इसको एक दो बार आपको प्रैक्टिस करना है और कहीं भी आपको डाउट लगे तो इस वीडियो को दोबारा से आपको देखना है। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन जरूर दबाएं जिससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.